तो भाई हमारे ब्रॉक लेसनर को एक बार फिर से स्पॉट किया गया है पब्लिक प्लेस पर। तो आप इस फोटो के अंदर भाई देख सकते हो कि ब्रॉक लेसनर अपनी डॉटर के साथ हैं एंड वो अपनी बेटी के स्पोर्ट्स के किसी मैच को देखने के लिए आए हुए थे। ज्यादा कुछ तो नहीं दिख रहा यहाँ पर क्लियर तरीके से, लेकिन ब्रॉक लेसनर हमारे अपनी फैमिली के साथ अपना टाइम स्पेंड कर रहे हैं। बाकी भाई हम तो वेट ही कर सकते हैं ब्रॉक लेसनर के रिटर्न का कि कब वो वापस आएंगे Wwe में एंड कब उनका एक्शन एंड वो डोमिनेटिंग वाला बीस्ट हमें देखने को मिलने वाला है। इसी के साथ आने वाले टाइम में ब्लडलाइन की स्टोरी लाइन कैसे होने वाली है और साथ ही साथ रिकोशेट Wwe को LEAVE करने वाले हैं, तो सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो के अंत तक जरूर देखना। तो स्वागत है आपका रेसल मस्ती के एपिसोड नंबर 98 में। तो जो भी नए बंदे आए हैं चैनल पर, फटाफट से चैनल लाइक करके वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना।
अबे साले।
आई मीन इस वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो मेरी जान। तो सबसे पहले तो आप Solo सिकोआ की ये वाली वीडियो देखो जो कि स्मैकडाउन ऑफ एयर जाने के बाद की है। तो यहाँ पर Solo सिकोआ रैंप पर जा रहे थे, तो यहाँ पर एक फैन होती है जो कि Solo सिकोआ को बोलती है वेयर्स your daddy, मतलब कि वो Roman reigns की बात कर रही थी कि कहाँ है तुम्हारा बॉस, तुम्हारा बाप Roman reigns. तो Solo सिकोआ ने इसका जो जवाब है वो इस तरह से दिया है, अगर आप एज अ फैन होते तो आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो Solo सिकोआ ने कहा आस्क your mom, कि अपनी मम्मी से पूछ जाकर। तो Solo सिकोआ तो भाई अपने पूरे हील करेक्टर में घुस चुके हैं पूरी तरह से और पूरा टकाटक जो है वो जवाब देना भी शुरू कर दिया है Solo सिकोआ ने फैंस को, अगर कोई फैन उसके बारे में ऐसा कुछ बोलता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ब्लडलाइन की स्टोरी लाइन के बारे में। तो भाई ब्लडलाइन की जो स्टोरी लाइन है वो आपको आने वाले टाइम में कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले तो यहाँ पर जिमी ऊसो एंड जे ऊसो एक साथ एक टैग टीम के अंदर आने वाले हैं और जब ये दोनों एक साथ हो जाएंगे then उसके बाद हमें Roman reigns का रिटर्न देखने को मिलेगा। और अगर देखा जाए तो भाई ये बुरी और अच्छी वाली ब्लडलाइन के अंदर पंगेबाजी कैसे शुरू होने वाली है तो इसके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ। तो करंट टाइम में आपको पता ही होगा कि जे ऊसो सबसे बड़े बेबी फेस हैं एंड वहीं पर देखा जाए तो ब्लडलाइन के अंदर Solo सिकोआ सबसे बड़े हील सुपरस्टार हैं। तो यहाँ पर जो है वो जे ऊसो कोई चुल्लूपंती करने वाले हैं Solo सिकोआ के साथ, जो कि लीड करेगी इनकी स्टोरी लाइन की ओर। और, और भाई जे ऊसो का साथ देने के लिए यहाँ पर उनके भाई जिमी ऊसो भी आएंगे। तो जिमी ऊसो एंड जे ऊसो तो अलाइन हो चुके हैं। तो यहाँ पर भाई Roman reigns को रिटर्न लाने के लिए परफेक्ट प्लेस होगी Wwe के लिए और Roman reigns सीधा आकर अलाइन हो जाएंगे दी ऊसोस के साथ। तो ये एक ऐसे प्रॉपर स्टोरी लाइन बन सकती है मेरे हिसाब से। तो अभी तो फिलहाल मामला थोड़ा सा ठंडा चल रहा है ब्लडलाइन का, जैसे जैसे टाइम पास आएगा Summerslam का तो ये गर्मा गर्मी और भी ज्यादा बढ़ने वाली है ब्लडलाइन के अंदर, क्योंकि भाई ये सभी जो फैमिली ड्रामा है ना, इसकी जो शुरुआत है वो Summerslam से पहले होने वाली है। तो मतलब कि ये जो दो महीनों का टाइम है ये बहुत खास होने वाला है Wwe में। फैंस का जो इंटरेस्ट खत्म हो चुका है Wwe को लेकर वो अभी वापस आ जाएगा थोड़ी ही दिनों के अंदर। अब बात करते हैं आज की लास्ट एंड फाइनल अपडेट की। तो आप रिकोशेट की अगर फैन हो, अगर आप उनकी मूव्स के फैन हो, तो आपके लिए एक बहुत सैड न्यूज़ निकल कर आई है। और ये कोई रूमर नहीं है, ये कोई स्पेकुलेशन वगैरह नहीं है, ये ऑफिशियल न्यूज़ है। तो यहाँ पर जो पीडब्ल्यू इंसाइडर है वो रिपोर्ट करता है कि रिकोशेट Wwe को LEAVE करने वाले हैं एंड उनका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो Summerslam के अराउंड खत्म होने वाला है। एंड इस बार वो अपने कॉन्ट्रैक्ट को रीन्यू नहीं करेंगे, बल्कि रिकोशेट ने यहाँ पर जो है वो Wwe को नोटिस दे दिया कि मैं छोड़ने वाला हूँ Wwe को। और इसका रीजन भी भाई ऑब्वियस है, क्योंकि भाई रिकोशेट की जो बुकिंग है वो कुछ महीनों से काफी ज्यादा बेकार चल रही है। इसी वजह से ही रिकोशेट यहाँ पर LEAVE करने वाले हैं WWE को, क्योंकि भाई जिस तरह से वो हाई फ्लाइंग एक्शन करते हैं, इतनी बड़ी तकड़ी मूव्स करते हैं, अच्छी बुकिंग होनी चाहिए थी रिकोशेट की। बाकी आप क्या कहना चाहोगे इसके बारे में? क्या रिकोशेट को WWE को छोड़ना एक अच्छी बात है? क्या WWE को एक अच्छी बुकिंग देनी चाहिए थी रिकोशेट को? सभी लोग जरूर बताना मुझे अपने अपने थॉट्स। बाकी अब सवाल ये भी उठता है, क्या रिकोशेट के साथ साथ समंथा जो कि उनकी लाइफ पार्टनर है, क्या वो भी WWE को LEAVE करने वाली है? देखो इसके ऊपर फिलहाल तो कोई रिपोर्ट नहीं निकल कर आई है। अगर आने वाले कुछ दिनों में ऐसी कुछ रिपोर्ट निकल कर आती है तो मैं तुरंत आपके साथ चैनल के ऊपर शेयर कर दूंगा, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। बाकी अगर आप मेरे से पर्सनली चैट में बात करना चाहते हो तो आप मेरे Instagram पर आ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना एंड साथ ही साथ सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब ठोक देना मेरी जान।